हेलो एवरीवन, मैं नाजिश आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel study with Bilal sir में। तो स्टूडेंट, आप सभी जानते हैं कोरोना का टाइम है, क्लासेस अच्छे से अच्छे से चल नहीं रही हैं, बच्चों ने पढ़ना छोड़ दिया है और स्टूडेंट अपने इस टाइम को टोटली वेस्ट कर रहे हैं। जैसा कि मुझे समझ में आ रहा है, कुछ स्टूडेंट के हमारे पास कमेंट भी आए हैं कि हम इस टाइम को किस तरीके से यूटिलाइज़ करें, हमारा ये टाइम किस तरीके से एक आपदा को किस तरीके से अपॉर्चुनिटी में बदलें। ठीक है, तो आज हम जानेंगे कि हमें अपनी स्टडी पर फोकस किस तरीके से करना है, अपने आप को मोटिवेट किस तरीके से करना है स्टडी के लिए। Because क्या हो रहा है यहाँ पर, हम सभी कोई क्या हो रहे हैं, डीमोटिवेट हो चुके हैं। कई बच्चों को प्रमोट कर दिया गया है, कुछ कुछ बच्चे स्टूडेंट के जो है एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए गए हैं। तो स्टूडेंट, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कहना चाहूँगी, डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। और हाँ, अगर आप पढ़ रहे हैं, अगर आप स्टिल प्रमोटेड हैं, तो पढ़ाई अगर आपने पढ़ा है तो पढ़ाई याद रखिए कभी भी वेस्ट नहीं जाती है। वो आपको आपके नेक्स्ट क्लास में जब जाएंगे तो उसमें वो काम ज़रूर आएगी। आपने अपने पेरेंट्स से, अपने टीचर से ज़रूर सुना होगा कि स्टडी कभी भी वेस्ट नहीं जाती। तो स्टडी करते रहिए, ठीक है। और आज का आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त मोटिवेशन के साथ, ठीक है। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले नो your worth, अपनी कीमत को जानो। समझ रहे हो? हर कि, कोई इंसान किसी ना किसी चीज़ में अच्छा ज़रूर होता है, कुछ उसके अंदर वीकनेस होती है, कुछ उसके अंदर स्ट्रेंथ होती है। तो हमें क्या करना है, अपनी कीमत को, अपनी वर्थ को पहचानना है। पहला स्टेप स्टेप हमारा क्या है, नो your worth. Second क्या है, believe in yourself. Believe in yourself, it is very important. Trust me, अगर आपको खुद पर भरोसा नहीं है ना, सॉरी टू से, आप ज़िंदगी में कुछ अचीव करने में सक्षम नहीं होंगे, राइट right? तो सबसे पहले खुद पर विश्वास रखना है, yes I can do it, yes I can do it. Third है हमारा, जो मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट समझती हूँ और बहुत, वैसे तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, but still this is most important, know in which field I am interested. हमें ये जानना है कि मैं किस चीज़ में इंटरेस्टेड हूँ, मैं किस चीज़ में ज़्यादा अच्छा कर सकती हूँ। एक इंसान होता है, आपने कहीं मूवीज़ में या कहीं ना कहीं देखा होगा कि आ, करना तो चाहता कुछ है और जॉब किसी और फील्ड में कर रहा है, वहाँ पर दुखी होके करता है, हर एक दिन एक पहाड़ की तरह उसका कटता है। तो क्या करना है, अगर हम किसी चीज़ में इंटरेस्टेड है और हमें पता है कि हमारा इंटरेस्ट किस में है, फॉर एग्जांपल के लिए अगर किसका इंटरेस्ट है टीचिंग में, तो उसे टीचिंग में जाना चाहिए, उसे पुलिस या आर्मी में नहीं जाना चाहिए, उसे इंजीनियरिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो हमें सबसे पहले क्या जानना है, अपना इंटरेस्ट जानना है। कई बार होता है कि हमारे पेरेंट्स एग्री नहीं होते, हमारा इंटरेस्ट किसी और चीज़ में हो सकता है, तो अपने पेरेंट्स को उस इंटरेस्ट को जगाने के लिए हमें कन्विंस करना है, ठीक है। हमें क्या करना है, अपने पेरेंट्स को कन्विंस करना है। और हमें सबसे पहले तो खुद को पता होना चाहिए ना कि हमारा इंटरेस्ट किस चीज़ में है, राइट। तो हमें हमारे तीन जो अहम पॉइंट है वो क्या है। पहला है हमारा नो योर वर्थ, सेकंड है हमारा believe in believe in yourself, third है हमारा know in which field I am interested. कुछ लोग होते हैं स्टूडेंट हर दिन को क्या समझते हैं, अबे यार आज उठ गए, आज फिर पढ़ना पड़ेगा, आज फिर ऑनलाइन क्लासेस लेनी पड़ेगी, कुछ समझ तो आता नहीं है। अगर आप पहले से ही डिमोटिवेट रहेंगे, ट्रस्ट में कुछ समझ में भी नहीं आएगा। आपको हर एक दिन को क्या बनाना है, एक मौका बनाना है, मुसीबत नहीं बनानी। क्या बनाना है आपको, एक मौका बनाना है। ये ये सोचना है एवरी डे, सब जब सुबह हम मॉर्निंग में उठे सबसे पहले ये सोचना है आज मुझे कुछ नया सीखने को मिलेगा। और सीखने को जो मिलता है वो हम किससे भी सीख सकते हैं, अपने पेरेंट्स से, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से सीख सकते हैं, इवन हम छोटे बच्चों से भी सीख सकते हैं। ऐसा नहीं है छोटे बच्चे तो उन्हें कुछ आता नहीं है। अगर हम ये इस सोच से जागेंगे ना कि आज हमें कुछ ना कुछ नया सीखना है तो डेफिनेटली आप सीखेंगे। अगर आप सोचेंगे अरे यार आज फिर वही बोरिंग सा डे, तो बोरिंग डे नहीं बनाना है आपको। क्या बनाना है, मौका बनाना है। उस दिन को क्या बनाना है, मौका बनाना है। जैसे कि यहाँ पर मैं एक श्लोक बोलना चाहूँगी संस्कृत का, शायद आपने सुना भी होगा। उठो, जागो, तब तक लक्ष्य के पीछे भागो जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। रुकना नहीं है, ठहरना नहीं है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है, ठहरना नहीं है, मेहनत करते जाना है जब तक हमारा लक्ष्य हमें प्राप्त ना हो जाए। स्टूडेंट हर किसी का लक्ष्य होगा, आपका भी होगा। आई होप आप सभी कोई टीनेजर्स हैं, है ना, एट नाइन्थ क्लास, टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, इवन कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं। तो हर किसी का कुछ ना कुछ लक्ष्य होगा ना। विदाउट कोई भी इंसान ऐसा नहीं होता जिसका लक्ष्य ना हो। और अगर नहीं है तो अपना लक्ष्य बनाइए, अपने इंटरेस्ट को जानकर अपना लक्ष्य बनाइए और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो आज चीज़ मैं बताने वाली हूँ उसे ज़िंदगी भर याद रहिए। एंड ट्रस्ट मी, मैं आपको गारंटी के साथ बोल रही हूँ, आपको कोई नहीं रोक सकता उस लक्ष्य को प्राप्त करने से, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगी पांच ऐसे प्रिंसिपल्स जिस जो कि हमारे गोल को अचीव करने में हेल्प करेंगे। क्या बताने वाली हूँ मैं आपको आज, five clear principles of goals. तो पहला हमारा क्या है, क्लियरिटी। क्या होना चाहिए हमें सबसे पहले, गोल मस्ट बी क्लियर। हमारा जो गोल है वो क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए कि मेरा ये गोल है, मुझे टीचर बनना है, मुझे आर्मी में जाना है, मुझे पुलिस में जाना है। अगर आप आर्मी और पुलिस में जा रहे हैं तो आपको अभी से ही रनिंग करना होगा, आपको अभी से ही प्रैक्टिस करनी होगी, अपनी फिजिक अच्छी रखनी होगी, आपको आईएएस बनना है तो आपको अपनी जीएस स्ट्रॉन्ग करनी होगी, ठीक है। आप अगर ऊंची पोस्ट पे जाना है, गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी करनी है तो किस में करना है, एसएससी में जाना है, एफसीआई में जाना है, आपको बैंकिंग में जाना है, तो उसके हिसाब से आपको अभी से फोकस करना होगा स्टूडेंट। तो उसकी हमें क्या रखनी है, क्लियरिटी। देन हमारा सेकंड वो क्या है हमारा प्रिंसिपल, वो है कमिटमेंट। सेकंड क्या है हमारा कमिटमेंट। अपने गोल के लिए कमिटमेंट होना चाहिए आपका। ऐसा नहीं आज नहीं होगा कल कर लेंगे, लीव it ना, आज हमारे घर पे रिलेटिव आ गए, आज मेरा कोई फ्रेंड आ गया, नहीं। अपने कमिट के लिए अपना कमिटमेंट डेली क्या करना है, पूरा करना है। हर एक दिन क्या है, मौका है, मुसीबत नहीं है, ठीक है। फिर क्या है हमारा task complexity. Goal must be a achievable. अब क्या ऐसा होना चाहिए, गोल हमारा कैसा होना चाहिए, अचीवेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं गोल बना लिया मैंने और उसको अचीव ही करने, उसको अचीव ही नहीं कर पा रहे हम, है ना। तो क्या होना चाहिए, और बहुत ज़्यादा भी हमें टास्क अपने आप को नहीं देना कि वो हमें डेली का बर्डन लगना, लगने लगे। जब हम स्टडी करना स्टार्ट करेंगे, जब अपना टास्क बनाएंगे, तो हमें छोटा छोटा स्टेप स्टार्टिंग जो करनी है वो छोटे धीरे धीरे करनी है हमें। ये नहीं अपने आप को पहले ही दिन बर्डन दे दिया और दूसरे दिन अरे मैं तो थक गया, अब तो मुझे कुछ करना ही नहीं है, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है। वो टास्क जो है वो अचीवेबल होना चाहिए, ठीक है, समझ में आ रहा है। फोर्थ हमारा जो प्रिंसिपल है वो ये है कि चैलेंजिंग, जो हमारा, अ, अ, मतलब प्रिंसिपल है वो चैलेंजिंग भी होना चाहिए, जो हमें मोटिवेट करता रहे। क्या करता रहे, enough to be motivating without being unrealistic, ठीक है। समझ रहे हैं आप मेरे को कि अब मैंने खुद को चैलेंज तो दे दिया पर वो अनरियलिस्टिक है, वो हो नहीं पाएगा। मैंने आज को चैलेंज दे दिया कि आज तो मेरे को 5 चैप्टर कंप्लीट करने हैं, आज तो मुझे ये टॉपिक क्लियर करने हैं, आज तो आज, आज के दिन ही मेरे को पूरी महारत ही हासिल करनी है। सो स्टूडेंट सॉरी टू से, एक ही दिन में सभी कुछ नहीं सीख पाएंगे। वो टा-, वो चैलेंज हमारा ऐसा होना चाहिए जो कि हमें मोटिवेट करे, ठीक है, और रियलिस्टिक हो, अनरियलिस्टिक ना हो, ठीक है। फिफ्थ हमारा जो कि मैं, अ, ये जो हमारे 5 प्रिंसिपल्स हैं इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कहूँगी मैं इसे, वो ये है फीडबैक। अब आपने सारी चीज़ें कर ली, सारे कमिटमेंट पूरे किए, क्लियरिटी रख ली, चैलेंजिंग भी दे दिया, कमिटमेंट भी पूरा हो गया, टास्क कम्प्लेक्सिटी भी है आपकी अचीवेबल। अब क्या करना है, फीडबैक लेना है। अब आपने जो आज सीखा है ना, ठीक है, कि आज आपने क्या सीखा अपने गोल को अचीव करने के लिए, आप अपने गोल के कितने करीब जाते जा रहे हैं डेली। याद रखिए स्टेप बाय स्टेप सीढ़ियों पर चढ़ना है, तभी हम सी-, अपने गोल तक पहुंच पाएंगे। क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप सीढ़ियों पर चढ़ना है। अगर हम सोचे डायरेक्ट अपने गोल पर पहुंच जाए तो ये इम्पॉसिबल है। डेली क्या करना है, फीडबैक लेना है, ठीक है। आज मैंने अपने गोल को अचीव करने के लिए क्या किया। तो I hope आपको ये पांचों प्रिंसिपल याद रहेंगे and you are definitely will work on this, ठीक है।
तो नेक्स्ट हम करेंगे, अब हमने स्टेप्स भी बना लिए, पांच प्रिंसिपल्स भी हमारे हो गए। अब क्या है, how to achieve your goals in ten step. अब उन गोल्स को अचीव कैसे करना है, जो हमारा गोल है उसको अचीव कैसे करना है। मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या कहा कि छोटे-छोटे हमें स्टेप्स बनाने हैं, तो हमारे वो छोटे-छोटे स्टेप्स क्या होंगे, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, टेक एक्शन। ऐसा नहीं कि बस सीख लिया, वीडियो देख ली, समझ ली, समझ में भी आ गई, मोटिवेट भी हो गए, पर वो मोटिवेशन जो है कुछ मिनट और कुछ घंटे तक ही रहा या फिर एक दो दिन तक ही रहा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले एक्शन लेना है। डायरी लीजिए, पेन लीजिए, अपना क्लियरिटी रखिए, अपना गोल बनाइए, अपने इंटरेस्ट को जानिए, अपने पे विश्वास करिए, अपनी वर्थ को जानिए, उसके बाद एक्शन लीजिए। ट्राई हार्ड, हमेशा क्या करनी है, कोशिश करनी है, ठीक है। कीप प्रैक्टिसिंग, यहाँ पर क्या करना है, हमें प्रैक्टिस जो है वो जारी रखनी है। आपने ज़रूर सुनी होगी ये कहावत, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जाते सिल पर पड़त निशान। अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे ना तो आपको कभी भी कोई ज़िंदगी में हरा नहीं सकता, ठीक है। एक्सप्लोर आर डिफरेंट वे, अब डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको क्या करना है, एक्सप्लोर करना है अलग-अलग तरीकों से। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ ये आधा ग्लास खाली है, वहीं दूसरा कोई इंसान है वो उसको क्या कहेगा, ये आधा ग्लास पानी से भरा हुआ है। आस्क समवन फॉर एडवाइस। अब जो आपका गोल है, आपने जो भी गोल, आपका जिस भी चीज़ में इंटरेस्ट है और आपका जो भी गोल है, ठीक है, तो हमें क्या लेना है, किसी बड़े से जो उस फील्ड में, जो उस चीज़ में एक्सपर्ट हो, उसकी क्या लेनी है, एडवाइस लेनी है। और उसमें क्या करना है, हमेशा अपना बेस्ट देना है। क्या देना है, अपना बेस्ट देना है। Learn how others did it. अब ये सीखना है हमें कि औरों ने किस तरीके से किया ये, ठीक है, और उन चीज़ों को सीखकर, लोगों से, अलग-अलग लोगों से सीखकर हमें वो चीज़ें क्या करनी है, ग्रैब करनी है। आप अपनी वीकनेस पे वर्क करना है और अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है। बिल्ड योर स्ट्रेंथ, अपनी स्ट्रेंथ को क्या करना है, बढ़ाना है। रिव्यू एंड फिक्स मिस्टेक, ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। रिव्यू, अब हम जो काम कर रहे हैं, ऐसा तो है नहीं कि हम हर कोई एकदम परफेक्ट है, हमें रिव्यू करना है, उसको चेक करना है, ठीक है, और जो हमारी मिस्टेक्स हैं उनको क्या करना है, करेक्ट करना है। Last but not the least, don't give up, कभी भी हार नहीं माननी। तो आई होप स्टूडेंट आपको ये वीडियो समझ आई होगी, आपने ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा और आप डेफिनेटली इस पर काम करेंगे, ठीक है। और अगर आप इस पर काम करेंगे और करते हैं, मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकती हूँ, आपको ज़िंदगी में तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो आज से ही और अभी से ही एक डायरी लीजिए, पेन लीजिए और जो मैंने आपको गोल्स बताए हैं उन पर काम करिए, ठीक है। और उन गोल्स को किस तरीके से अचीव करना है वो सीखिए, ठीक है, उन पर वर्क करिए, डेली टास्क बनाइए, अपनी ज़िंदगी को एक चैलेंज दीजिए जो कि अच्छी मतलब रियलिस्टिक हो, ठीक है। आज के लिए इतना ही। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी होती है कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, I really requested to you, video को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो डीमोटिवेट हो चुके हैं, उनको थोड़ा मोटिवेट करें। पढ़ना नहीं छोड़ना है, लाइफ है, मुसीबत है तो चीज़ें अच्छी भी होंगी, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।